इसकी विक्टिम थी स्नेहल कवारे। इस घटना के समय स्नेहल की उम्र 21 साथ थी तथा वो अंधेरी के सरदार पटेल कॉलेज आफ इंजिनिरिंग से मेकैनिकल इंजिनिरिंग की पढ़ाई कर रही थी। घटना के समय स्नेहल सेकंड एर की स्टुटेंट थी। स्नेहल के पिता का नाम हिंदू राओ गवारे था जो बैंक में काम किया करते थे। जबकि स्नेहल की मा का नाम कलमा गवारे था जो स्कूल में टीजर थी। स्नेहल के अलावा इनकी एक और बेटी थी जिसका नाम शीतल था जो उन दिनों लंदन में पढ़ाई कर रही थी। ये पूरा गवारे परिवार पूने के निनाद पो अपरेटिव सोसाइटी में लेता था। स्नेहल की गिंती अपने बैच के बैस्ट स्टुडेंट्स में की जाती थी। पढ़ाई के साथ साथ स्नेहल को घूमने फिरने का भी काफी शौक था। इसलिए जब जून महिने में उनके कॉले से कुछ दोस्त ट्रेकिंग पर जाने का मन बनाते हैं तो स्नेहल भी उनके साथ ट्रेकिंग के लिए चली जाती है। ये लोग वहां कई दिनों तक खूब मौच होस्ती करते हैं। मगर वापस आने से ठीक पहले ट्रेकिंग के दोरान ही स्नेहल के पै का अमूठा बुरी तरीके से चोड़िल हो जाता है। उसे अस्पताल में लिजाया जाता है। यहां ट्रीप्मेंट के बाद स्नेहल को कम से कम एक से तेड़ महीने आर पर ही थी। दिनके ग्यारा बुजे स्नेहल की मां कलपना अपनी रूटीन के मतावे स्नेहल को घड़ पर अकेले छोड़कर अपने स्कूल के लिए निकल जाती है। स्नेहल के पिता सुबह ही अपनी ट्यूटी पर जाच चुके थी। जब स्नेहल की मां अपनी ट्यूटी ख कल्पना घबरांकर स्नेहल को आवास लगाती है, मगर कहीं से स्नेहल की आवास नहीं आती है. इसके बाद कल्पना बीटी के घर से कायब हुनी की सूचना अपने पती को देने के लिए अपने मुबाइल लिकालती है, तो देखती हैं कि उनके मुबाइल पर शाम के तीन बचकर 28 मिनिट पर स्नेहल का एक SMS आई हुआ हुआ है वो जल्दी से इस SMS को खोलती है तो पता चलता है कि SMS में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है बल्कि ये एक blank SMS होता है ये SMS देखने के बार स्नेहल के कायब होने की खबर उसके पता को भी देरी जाती है इसके अलावा स्नेहल के दोस्तों और कई रिष्टदारों को भी फोन करके स्नेहल के बारे में पूछा जाता है मगर किसी के पास भी भी स्नेहल की जानकारी नहीं होती है उस समय स्नेहल का एक boyfriend भी हुआ करता था जिसका नाम हीरेंग राढ़ौर था इन दोनों की मुलाकात लगभग 2004 के आसपास हुई थी पहले इन दोनों में दोस्ती हुई और फिर धीरे धीरे यही दोस्ती प्यार में बदल गे हीरेंग राढ़ौर को भी फोन किया जाता है मगर उसका मुबाइल स्विच ओफ आता है हाला कि जब थोड़ी देर बार उसका मुबाइल का स्विच ओम होता है तो वो भी कहता है कि स्नेहल के बारे में मुझे कोई जार काने नहीं है अब तक स्नेहल के पडोसियों तथा आसपास रह रहे रिष्टारों को भी स्नेहल के कायब होने की ख़बर लग चकी थी और वो लोग भी स्नेहल के घर पर आ जुपे थे यहां आकर यह सभी अपने अपने स्तर पर उन सभी संभाविच जगों पर स्नेहल की खोजबीन करना शुरू कर देते हैं जाहें स्नेहल जा सकती थी लेकिन कहीं भी स्नेहल का अतापता नहीं चलता है ठक हार कर स्नेहल के माता पता दोबी वली के रामनगर पुलिस स्टेशन जाते हैं और वहां शांग के लगबग साड़े छे बजे स्नेहल के गायब होने के रिपोर्ट दर्श करवाते हैं रिपोर्ट दर्श करवाने के बाद भी स्नेहल के माता-पिता और परोजी रिश्चतार बैटते नहीं हैं, बलकि तेर रात तक स्नेहल को अपने अस्तर से खोजने की कोशिश करते रहते हैं, मगर नंग लोगों के हाथ काम्यावी नहीं लगती हैं। अब तक काफी देर हो चुकी थी, इसलिए सभी अपने-पने कमरे में सोने चले जाते हैं। ये पानी के बोटल में पड़ती हैं। ये पानी का बोटल अकसर समीहल के कमरे में लगे इसी बड़े से बेट के नीचे मौजू ट्रॉर में रहता था। मगर आज ये नीचे गिरा हुआ था। वो नीचे चुटकर पानी की बोदल उठाती है। और बैड के नीचे बने मक्से में उसे रखने के लिए बैड पर लगे कट्टे को थोड़ा सा हटाती हैं। मगर गद्दे को थोड़ा सा खिसकाते हैं, वो अचानक से चीख पड़ती हैं। कल्पना उसी बेट की तरफ इशारा करके लगाधार चिलाई जाती हैं, और चिलाते चिलाते बेहोश भी बुजाती हैं। जब वहाँ पर मुझूद लोग कल्पना के चिलाने की बज़य समझने के लिए कद्दे को हटाते हैं, तो सभी के पैरोधले जमीन की सक्चाती हैं। उन्हें बेट के नीचे बने बक्से में एक इनसानी हाथ दिखाए देता हैं। आनक फानन में सभी लोग मिलकर कद्दे को हटाते हैं और बेट को खोलते हैं, तो जो नजार उनके सामने होता है, उसे देखकर हर कोई शॉट रह जाता है। जस बेट पर स्नेहल की माँ और कुछ दूसरे बिश्टदार रात में सोई थे, उसी के नीचे बने बक्से में स्नेहल की लाश पड़ी भी थी। स्नेहल की हाथ पीछे, पैट पीछे करके कपड़े से बांधा हुआ था, जबकि मूँ पर टौफल लपेटा हुआ था। आनदफानन में पुलिस को खबर दी जाती है, जब भी पुलिस वाले भी महा भागते हुए मौके पर पहुच जाते हैं, शबको कप्चे में लेकर पोस्थ हॉर्टर के लिए भेज दिया जाता है, जबकि एक मामला दर्स करते हुए, आगे की चांच पड़ता शुरू करती जाती है, गरवालो दोरह सबसे पहला शक्त स्नेहल के बॉइफरेंड हीरेन राठोर पर जदाय जाता है, इस स्नेहल की मा के मताबे पिछले एक हफते से स्नेहल और हीरेन का किसी बात को लेकर जगड़ा चल रहा था, और इन दोनों में आजकल बाचीत भी बहुत कम हो गए गरवालों के बयान के हुताबे, इसी जगड़े की बज़े से शायद हीरेन ने ही स्नेहल की हत्या करती होगी, वैसे भी हीरेन ही ऐसा व्यक्ती था जो अकसर इस घर में आता रहता था, और इसके बारे में स्नेहल की मा को भी अच्छे से पता था घर में की तराशी के दौरान पुलिस को ये भी पता चलता है, कि स्नेहल की एक सोनी की चेंड और उसके पास मौज़ोग नोकिया 1072 मोबाई, फोन भी गाया भी, पुलिस को जाच में घर के अंदर किसी भी तरह के फोर्स एंट्री के सबूत नहीं मिलते हैं, इससे ये साफ कि जिसने भी स्नेहल की हत्या की है, वो बड़े आराम से घर के अंदर आया और शायर स्नेहल उसे चाहती भी थी, पोस्ट मौटम के बाद स्नेहल का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है, जब पोस्ट मौटम रिपोर्ट आती हैं, तो उससे पता चलता है कि स्नेहल की मौट दम उटने की वज़े से हुई है। उसके साथ किसी तरह का sexual assault नहीं हुआ था। घर से कोई दूसरी कीमती चीज भी गायब नहीं हुई थी। ऐसे में ये लूट के लिए की गई हंत्या का मामला भी नहीं लग रहा था। जब उसे किसी को फोन करना हुटा है। जाजपरताल में हिरेन का ये दावा सच पाया जाता है। जब हिरेन से पूछा जाता है कि घटना वाले दिन को कहा था तो वो बताता है कि मैं रोज की तरह अपने काम पर गया उड़ा था। हिरेन के इस दावे की पुष्टी के लिए पुलिस की टीम उस कंपनी में जाती है चाहँ हिरेन काम किया करता था। वहाँ उसके कलीग तो इस बात की पुष्टी करते हैं कि दिन भर हिरेन 19 चुलाई 2007 को काम पर था। मगर जब कंपनी के अटेंडेंस रजिस्टर को लाने को कहा जाता है तो पता चलता है कि अटेंड अटेंडेंस रजिस्टर को खोजने की काफी कोशिश करते हैं ये कोशिश वर्ष्ण तक चलती रहती है मगर अटेंडेंस रजिस्टर कभी नहीं मिल पाता है। हिरेन के साथों द्वारा दिये गए बयात से पता चल रहा था कि हिरेन तो संभावित हत्या वाले दिन काम हिरेन को सबूत के अभाव में छोड़ दिया जाता है। कुछ दिनों बार फिर से हिरेन को पूश्टाश के लिए पुलाया जाता है। मगर इस बार भी पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगता है। पुलिस इस एंगिल से भी चार्च करती है कि कहीं इस अवैर संभन्द के रिष्टे को चुपाने के लिए तो ये हित्या नहीं की गई है। इस कारण अब इस नहीं की मां कलपना का भी साइकोलोजिकल टेस्ट, पॉलिग्राफ टेस्ट और ब्रेन एनलेसिस टेस्ट किया जाता है। मगर इसमें भी कुछ भी संग्दिक्त नहीं पाया जाता है। ये सभी टेस्ट स्निहल के पिता हिंदू राव कवारे पर भी किये जाते हैं। मगर यहां भी स्निहल की हत्या के संबंद में कुछ भी संग्दिक्त नहीं मिल पाता है। हाला कि इस जाज के दौरान ये खुलासा जरूर होता है कि स्निहल की मां कलपना और पिता हिंदू राव के आपसी रिष्टे ठीक नहीं चल रहे थे। यहां तक कि हिंदू राव की बड़ी बिटी शीतर जो लंदन में रहे कर पढ़ाई कर रही थी उससे भी हिंदू राव के रिष्टे ठीक नहीं थे और उसने अपने पिता पर तो मारपीर तक का मामला पुलिस में दर्श करवाया हुआ था। इस नहल से भी हिंदू राव के रिष्टे तनाव को पढ़ रही थे। जिसके साथ कल्पना के अवैद संबंध होने का शक्ट चताया गया था। पुलिस उससे भी पूछटाच करती हैं मगर वहां से भी कोई सबूत हाथ नहीं लगता है। जिन चार लोगों पर शक्ट चताया गया था सभी लगबत शक्ट के दाइरे से बाहर हो चुकिया थी। हलाकि इस नहल के बॉइफरेंट इरेन राठोर को अब तक कुलिस ने क्लीन चिट नहीं दी थी और उस पर अब भी नज़र रखी जा रही थी। लेकिन उसे गिरफकार इसलिए नहीं किया जा सका था क्योंकि उसके खिलाफ एक भी सभूत नहीं मिले थे। जब पुलिस को कहीं से कोई किट नहीं मिलता है तो कुछ आलब दिखारी इस बात की और इशारा करते हैं कि शाहिए इस खटना को किसी बड़े गैंग ने तो अंजाम नहीं दिया है। इसी के बाद कतित तोर पर दाओ इपराहिम के डी गैंग से जुड़े कुछ लोगों से भी इस हत्याकान के सिपसले में पूछताच होती है। मगर यहां से भी कुछ नहीं मिलता है। इन लोगों से पूछताच करने के साथ साथ पुलिस कलना का गुंगवा मुबाईल भी तलाश रही थी। मुबाईल दो कायब होने के बाद लिस्विच ओफ हो गया था। मगर मुबाईल के IMEI नंबर के जरी अब भी मुबाईल पर नज़र रखी जा रही थी। इस घटना के कुछ दिनों पा अचानक से मुबाईल के कुछ एक्टिविटी दर्स की जाती है। और IMEI के जरी पुलिस मुबाईल को ट्रेस करते हुए मनसुख शिवाजी पाटिल नाम के व्यत्थी के पास से ये मुबाईल परामत कर लेती है। इस व्यत्थी को भी किरफदार कर लिया जाता है और पूश्टाच का सेलसिला शुरू होता है। पूश्टाच में पता चलता है कि मनसुख शिवाजी पाटल कांधी वली में एक दुकान चलाते हैं। उनको ये मुबाईल किसी शक्स ने कुछ तिरो पहले 3500 रुपे में बेचा था। बेचने वाले व्यक्ति ने बताया था कि ये मुबाईल उसे कहीं किरावर मिला था। पुलिस के कई घंडों की पूश्टाच के बार पता चलता है कि वास्तव में स्नेहल से मनसुख शिवाजी पाटल का कोई लिननेना नहीं है। बलकि किसी तीसरे व्यक्ति ने इसे स्नेहल का मुबाईल बेच दिया है। चोकि मनसुख ने मुबाईल बेचने वाले व्यक्ति को देखा था, इसलिए पुलिस मनसुख की मदद से मुबाईल बीचने वाले का स्केच तयार कर पाती है। स्केच बन जाता है मगर स्नेहल के माता-पिता समित कोई भी व्यत्ती उसे स्केच वाले व्यत्ती को नहीं पहचान पाते हैं स्नेहल को इस दुनिया से गए कोई कई महीने भी चुके थे मगर पुलिस के पास कातिल और सुबूत के नाप पर कुछ नहीं था स्नेहल के कमरे से जो कुछ फिंगरप्रिंट्स परामत हुए थे वो घरवालों से जरूर मैच खा रहे थे मगर ये पक्का सबूत नहीं था क्योंकि अंजाने में लगातार लोग इस कमरे में आ जा रहे थे यहां तक कि कमरे में लगे बेट के अंदर लाश मौचूद थी उपर लोग सो रहे थे ऐसे में वहाँ घर के लोगों के फिंगरप्रिंट्स का आना कोई हैरानी वाली बात नहीं थी हां उस भीड में पुलिस सरूर हीरेंट राट और के फिंगरप्रिंट्स तलाश मौई की कोशिश करती रहे मगर पुलिस को सफलता नहीं मिल दिए क्योंकि किसी भी फिंगरप्रिंट्स से हीरेंट राट और के फिंगरप्रिंट्स मैच नहीं होते हैं पुलिस से औल्मूस्ट इस नहल की हद्धा के मामले में क्लीन चिक मिलने के बाद हीरेन पढ़ाई के लिए विदेश चला जाता है समय बीता गया मगर पुलिस कभी भी कातिल तक नहीं महुच पाई 2010 तक आते आते इस केस को क्राइम प्रांच को सौप दिया गया क्राइम प्रांच की जाच के दोरानी 2010 में अचानक से इस केस में फिर से नहीं जाना जाती है दरसल 2010 में हीरेन राटोर के पिता का अधिहान हो जाता है पिता की मौत की खबर सुनकर हीरेन वितेश ते अपनी पढ़ाये छोड़कर पिता के अंतिन संसकार में शानल होने के लिए वापस अपने घर आता है पिता के अंतित संसकार के बार क्राइम प्राइच भी हीरेन को ही प्राइम सिस्पेक्ट माते हुए जाज आगे बढ़ाती है और फिर से हीरेन को पूछनाज के लिए बुलाया जाता है क्राइम प्राइच की ओर से हिरेन का नार्को टेस्ट करवाने का फैसला किया जाता है कोर्ट में कहा जाता है कि इस बार पुलिस के हाथ हिरेन के खिलाफ स्ट्रॉंग एविदेंस मिले है हिरेन कोर्ट में नार्को टेस्ट के लिए अपनी मंजूरी भी देता है अब नार्को टेस्ट के तयारी चल लगी थी केसी बीच केस में एक बार फिर से नाटकी मोडाता है क्राइम प्राच की ओर से कोर्ट में बयात दिया जाता है कि पुलिस को हीरेन के खिलाफ कोई पुक्ता सबूत नहीं मिल पाए इसलिए अब नार्को टेस्ट नहीं किया जाएगा इसके तुरत बाद धीरें भी कोड में नार्को टेस्ट के लिए दी गई अपनी जहमती वापस ले लेता है कुल मिलाकर इसने हल कवारे की हत्या को 15 साल से भी जादा बुच चुकी है मगर आस तर पुलिस ना तो एक कवाला आई है ना कोई एक सबूत और ना ही कोई कातिल वैसे ये केस अब तक बंद नहीं हुआ है और पुलिस आज भी अपने इस तर से इस केस की इन्वेस्टिकेशन कर रही है पुलिस इंतजार में है कि शाहिए किसे दिन चवतकार हो और उनके हाँ कोई पुकता सबूत लग चाहिए जो उन्हें कातिल तक लेचा है अब वो दिन कभी आएगा या नहीं वो तो समय ही बताएगा दोस्तों आपके अमसार इस नहल की हत्या किसने और क्यों किये होगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा अगर आपको हमारी महनत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करते हुए शेयर भी करें